गुड मानिंग श्टूडेंट आज हम क्या पढ़ेंगे साइन्स जाप्टर 17 है ना यह जो क्वेस्टेन सार मैंने लिखी हूँ इसको मैंने भेज़ दी हूँ आप लोग साइन्स वाली कौपी में कर लेना ठीक है आच्छा देखो क्वेस्टेन नमबर वान मेंगो ट्री जे हर्प और ट्री मेंगो ट्री जब लिखा है तो वो ट्री है हर्प नहीं है है ना तो लिखिना मेंगो ट्री जे ट्री ठीक है question number two name any two sir दो sir का नाम क्या है rose or cotton ठीक है rose or cotton name any two herb two herb का नाम क्या है brinjal or sunflower आई समझ में name four things which plants gives us चाल की क्या है एक grain से है है ना एक grain से है pulses है fruits है vegetable है wood tea coffee इतना सारा है one two three four five six seven इसमें से हम चार चांड की कुछ भी लिखिना ठीक है मैं तो लिखिए हूँ grains fruits wood tea चार लिखिए हूँ जिसको जितना याद है उतना ही लिखिदेना ठीक है उसमें से जो छोटा छोटा अंसर है जो याद है चार ची छांड की आप लोग लिखिना question number four में ठीक है इस तरह देखो इस तरह आप लोग copy में इसको कर लेना सांच वाली copy में आय समझने बच्चे इसे कर लेना उसके बाद देखो बच्चे question A take the correct answer question number one a very small plant is called small plant जो है उसको क्या कहते है तीनों option है serve, herb or tree तो हम किस में लगाँगे serve, herb में किस में? herb में ठीक है question number two a very big plant is called tree tree में लगाना तीनों option है serve, herb or tree big plant उसको हम tree बोलते है tree में लगाना ठीक है question number three a plant है plant में कितना parts है one part many parts three parts यानी many parts many parts में आएगा क्या क्या आएगा flower, fruits, root, steam है ना many हो गया ना ज्यादा हो गया ठीक है many में लगाना ठीक है question number B right, true, false T for true and F for false statements ठीक है question number one plants gives us food ठीक है right plants हमें food food means खाना देता है है ना यह हूँ चावाल ले सो हाँ, right banana is a tree right banana tree बरकाद एक पेड़ है मोटा बीग पेड़ है cotton plant cotton plant is a serve right cotton plant is a serve herb नहीं है ठीक है right we get paper from plants plants है पोधा से घास जो है उससे क्या बनता है paper बनता है हम चापेपर यूज करता है उससे बनता है हाँ बास जो है पेड हाँ और घास है उससे बनता है paper right ठीक है अच्छा question number C right T for tree S for serve and H for harp इसमें से तीन पेड़ है उसमें ये क्या है mango है है ना mango है दख रहो mango ये ट्री है टी लगाना ये टमाटो है ना टमाटो की क्या कहते है harp कहते है H लिखिना ठीक है और ये रोज है गुलाब की पेड़ पोधा ये सार्व है S लिखिना क्या लिखिना S लिखिना गुलाब है ना S लिखिना ठीक है यहाँ T H S आया समझ में बच्चे question answer science वाली copy में करना बाकी ये book भर लेना ठीक है बच्चे परकी लिखिना मैं चेक करूंगे ओके बच्चे लिखिना